जय श्री राम। सिंह राशि के दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आपके दैनिक राशिफल में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। दोस्तों हाजिर हैं आपका राशिफल लेकर। सोमवार 21 अक्टूबर 2024 का दिन आपके लिए कैसा रहेगा जानने का प्रयास करते हैं। तो आइए राशिफल से पहले आज के पंचांग के बारे में जानते हैं। आज सोमवार 21 अक्टूबर 2024, कार्तिक शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि, विक्रमी संवत 2081। आज का सूर्योदय छह बज के छब्बीस मिनट पर होगा, तो यहाँ आज का सूर्यास्त पाँच बज के पैंतालीस मिनट पर होगा। आज के दिन चंद्रमा वृष राशि में रहेंगे छह बज के पंद्रह मिनट शाम तक, उसके बाद मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। बात करेंगे आज के मुहूर्तों की। ब्रह्म मुहूर्त रहेगा चार बज के चौवालीस मिनट से पाँच बज के पैंतीस मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त रहेगा ग्यारह बज के तैंतालीस मिनट से बारह बज के अट्ठाईस मिनट तक। विजय मुहूर्त रहेगा एक बज के उनसठ मिनट से दो बज के चौवालीस मिनट तक। आज अमृतकाल का समय रहेगा नौ बज के पच्चीस मिनट शाम से लेकर दस बज के संतावन मिनट रात तक। साथ ही आज सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है छः बज के छब्बीस मिनट सुबह से लेकर बाईस अक्टूबर को पाँच बज के इक्यावन मिनट सुबह तक। आज के दिन अमृत सिद्धि योग बन रहा है छः बज के पचास मिनट सुबह से लेकर पाँच बज के इक्यावन मिनट सुबह तक दूसरे दिन। और रवि योग बन रहा है सुबह पाँच बज के इक्यावन मिनट से लेकर बाईस अक्टूबर को छः बज के छब्बीस मिनट सुबह तक। तो ये थे आज के शुभ मुहूर्त। इन शुभ मुहूर्तों में आप कोई भी शुभ कार्य प्रारंभ कर सकते हैं। आज का राहु काल का समय रहेगा सात बज के इक्यावन मिनट सुबह से लेकर नौ बज के सोलह मिनट सुबह तक। राहु काल के समय किसी भी अच्छे और शुभ कार्यों की शुरुआत नहीं की जाती है। अब आइए जानते हैं आपके राशिफल के बारे में। तो सिंह राशि के दोस्तों, आज का दिन व्यापारियों के लिए काफ़ी चुनौतीपूर्ण साबित होने वाला है। खासकर अगर आप पार्टनरशिप के तौर पर भी बिजनेस या व्यापार करते हैं तो पार्टनर से कुछ अनबन हो सकती है। आपके शब्दों में कटुता आपके कार्यों पर भी हानिकारक प्रभाव डालेगी। आपको ऐसी चीज़ों से बचने की ज़रूरत है, खास करके अगर आप पार्टनरशिप में व्यापार कर रहे हैं। ऑफिस में आज सभी काम समय पर खत्म करने का प्रयास करेंगे। काम में लापरवाही आपको परेशानियों में भी डाल सकती है। आर्थिक स्थिति सामान्य से अच्छी रहेगी। आज आप किसी महंगी चीज़ की खरीदारी करेंगे। पारिवारिक जीवन में सुख शांति बनी रहेगी। साथ ही आज आप जीवन साथी बहुत अच्छे मूड में रहेगा। आज आंख की समस्या भी आपको देखने को मिल सकती है। यदि आप व्यापारी हैं, व्यापार करते हैं तो आज अपने महत्वपूर्ण निर्णय सोच समझ करके लें। ऑफिस में कर्मचारियों को अधिकारियों के गुस्से का सामना भी करना पड़ेगा। अगर आप वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं तो आपको थोड़ी सी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। आर्थिक क्षेत्र में आज का दिन आपके लिए महंगा साबित होगा। घर का खर्चा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। आपको सलाह दी जाती है कि आप अपने बजट से अधिक खर्च ना करें। घर का माहौल ठीक रहेगा। साथ ही आज आप भावनात्मक रूप से काफ़ी कमज़ोर महसूस करेंगे। कुछ पुरानी बातों से मन बेचैन रहेगा और साथ में आज के दिन आपको किस्मत से ज़्यादा कुछ चाहिए। आपको नकारात्मक विचारों से दूर रहना चाहिए, नहीं तो आपकी मुश्किलें बढ़ सकती हैं। व्यापारियों को आज अपने संचार की मात्रा बढ़ाने की ज़रूरत है। वहीं कर्मचारियों को प्रगति के लिए कड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है। आपकी आर्थिक स्थिति बेहतर होगी। अगर आप अपने प्रियतम के लिए कोई उपहार खरीदना चाहते हैं तो उसके लिए दिन अच्छा है। तनाव कम करने के लिए ध्यान करें। आज आप घर में बड़ी से बड़ी समस्या का समाधान निकालने की पूरी कोशिश करेंगे। यदि आप अपने परिवार के बारे में कोई महत्वपूर्ण डिसीजन लेना चाहते हैं तो आज के दिन आपको अपने परिवार के अन्य सदस्यों के भी राय मशवरा जरूर करना चाहिए। आज आपको आर्थिक लेन देन से बचने की सलाह दी जाती है, अन्यथा आपको नुकसान का सामना करना पड़ेगा। आज आप ऑफिस की विपरीत परिस्थितियों में भी अपना काम आसानी से कर पाएंगे। यदि आपने हाल ही में कोई नया व्यवसाय शुरू किया है तो आज आपको उसका लाभ मिल सकता है। आपको अन्य लोगों के प्रति जो सहायता प्रदान करते हैं उसमें आपको अधिक भेदभाव पूर्ण होना होगा। सेहत के लिहाज से दिन बेहतर कहा जा सकता है। यदि आप छात्र हैं और विदेश में उच्च शिक्षा प्राप्त करना चाहते हैं तो आज का दिन आपके लिए बहुत ही शुभ रहने वाला है। आपको कोई बड़ी सफलता हाथ लगेगी। लेखन और कला से जुड़े लोगों के लिए आज का दिन काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। आज आपको आगे बढ़ने का बेहतर मौका मिलेगा। अगर आप व्यापार करते हैं और चीज़ों का भंडार करने के बारे में सोच रहे हैं तो आज का दिन इसके लिए बहुत अच्छा है। पैसों की स्थिति ठीक रहेगी। आपके सोच समझकर खर्च करने की सलाह दी जाती है। जितना अधिक आप बचत कर पाएंगे उतने ही तेज़ी से आप अपने कर्ज से बाहर निकल पाएंगे। जीवन साथी से बेवजह का गुस्सा आज आपको परेशान कर सकता है। स्वास्थ्य की अपेक्षा आपकी परेशानियों को बढ़ा सकता है। तो सिंह राशि के दोस्तों, ये था आज आपका राशिफल। कल फिर से एक नए राशिफल के साथ हम आपके साथ होंगे। जय श्री राम।